नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने इस चैनल पे। और जैसा कि थोड़ा लेट हो गया वीडियो आने में, तो इसके लिए सॉरी ऑल ऑफ यू। और मैं कमेंट का रिप्लाई भी नहीं कर पाया, दो दिन से थोड़ा ज़्यादा बिजी था। जैसा कि मैंने आप लोगों को एक वीडियो में बताया था कि मैं I Q study I Q पे एंड अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन अन अकेडमी इन सब पे राजस्थान जीके का डिपार्टमेंट मेरा ही है। तो उसमें जैसे राजस्थान का भी बजट आया तो आई क्यू वालों के लिए वही वाला वीडियो थोड़ा सा अर्जेंट था, क्योंकि जैसा आप लोगों को पता है बजट आता है तो उसी टाइम इन कंपनीज वालों को डालना होता है, इस वजह से थोड़ा वहाँ पे ज़्यादा बिजी हो गया था। लेकिन साइड बाय साइड मेरा काम चल रहा था, क्योंकि थोड़ा सा मुश्किल काम था इस वजह से। और इस टॉपिक पे ये मेरा लास्ट वीडियो होगा, last video on this topic. इसके बाद जो भी RPSC ACF की आंसर की आती है या फिर आगे रिजल्ट आता है तो उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। अब ये सब नहीं, देन मतलब अब जो प्रेडिक्शन वाली बात है वो आज से ख़त्म कर दूंगा मैं। उसके बाद दूसरी बात, इस वीडियो में मैं आप लोगों को अटेंडेंस शीट दिखाऊंगा। अटेंडेंस शीट अब कितनी रिलायबल है उसके बारे में हम देख लेंगे। बाकी अटेंडेंस शीट से आइडिया लग जाए कितने बच्चों ने एग्जाम दिया। तो और सबसे मेन बात, जिसकी हथेलियों में दर्द होता है वो मत देखना, क्योंकि बहुत कमेंट आते हैं, फालतू कमेंट भी मत करना। वीडियो को लाइक डिसलाइक जो करना है करना। और बाकी थोड़ा सा आज वीडियो लंबा होने वाला है, हमेशा लगभग बारह मिनट का होता था, आज बात आज सोलह बारह पंद्रह से सोलह मिनट का होगा, ठीक है, इतना ही है, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं होने वाला। देन उसके बाद सबसे पहले हम लोग देखेंगे एक चीज़ की इसमें मैंने क्या क्या यूज किया बता दूं। तो चलो सबसे पहले ये दिखा देता हूँ। केमिस्ट्री के जैसे कि काफ़ी स्टूडेंट्स कहते हैं केमिस्ट्री में नंबर नहीं है तो अपनी वो पेपर भेजो, तो मैंने पेपर मंगवाई है, केमिस्ट्री का पेपर है, किसी ने भेजा है। देन उसके बाद मैंने मैकेनिकल का पेपर मंगवाया है, फिजिक्स का पेपर मंगवाया है, और मैंने खुद चेक किया उनके जो मतलब आंसर कीज़ अवेलेबल है उनसे चेक किया है। तो अराउंड जितने नंबर उन्होंने डाले हैं उससे पाँच नंबर ज़्यादा ही हैं, बाकायदा लग सब सबने माइनस पाँच करके डाला है, ठीक है। जैसे अगर किसी ने वन फिफ्टी फाइव ऐड अगर ये इसमें फॉर्म में भरे हैं तो वन सिक्सटी नंबर बन रहे हैं, मैंने खुद चेक किया है दो तीन लोगों का। तो इससे जो अगर आप लोग सोचो नंबर नहीं आ रहे, इन सब में इतने नंबर आ रहे हैं, ठीक है, एक बात ध्यान रखना। दूसरी बात, कुछ एग्रीगेटेड डाटा मैं दिखाऊंगा, मैंने उसको छोड़ दिया है, वो मैंने यूज़ नहीं किया है। मेरे पास दो से तीन नंबर पाँच सौ प्लस आए हैं, तो पाँच सौ प्लस वालों को मैंने इसमें कंसिडर नहीं किया है, ठीक है। और तो ये सारा पूरा बेसिक रहेगा इसमें। देन हम बात कर रहे हैं कि विभाग विभाग में कितनी पद हैं, तो टोटल दो सौ चार पद हैं, ठीक है, ये चीज़ सबको पता होगी, दो सौ चार पद हैं टोटल। तो इसमें एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा कि मेरे पास एक कमेंट आया था, एक एक्स सर्विस मैन का आया था। तो एक्स सर्विस मैन वालों को लिए मैं कह दूँ कि आपको अगर तीन सौ अगर आपके तीन सौ तीन नंबर आ रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, आ भी रहा है, मैंने चेक किए हैं तो हो जाएगा एक्स सर्विस मैन के लिए। दूसरा आया था डाइवर्सिटी के लिए, तो डाइवर्सिटी की एक भी सीट रिजर्व नहीं है किसी में भी, ठीक है, आप देख सकते हैं जीरो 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 then zero zero and zero ठीक है। तो डाइवर्सिटी की एक भी सीट किसी भी कैटेगरी में या किसी में भी रिजर्व नहीं है, तो आप किस में गिने जाओगे, जो आपके कैटेगरी के सामान्य महिला वाले उसमें और आपके नंबर ठीक है, जिसका भी मेरे पास कमेंट आया था, मेरे को नाम नाम नहीं लूँगा मैं यहाँ पे, तो आप भी थोड़ा सेफ रह सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक है। अब इसमें देखो एक से दो बातें हम अभी कर लेंगे, आज भी इस वीडियो में सब क्लियर कर दूंगा, तभी मैं कह रहा हूँ लास्ट वीडियो है। दूसरी बात कि सबसे पहले हमारा बहुत बड़ा एक डायलेमा है कि फिजिक सबसे पहले फिजिकल होगा या इंटरव्यू होगा। अगर हम आ, इसके एसआई के या इसके नोटिफिकेशन के थ्रू जाएं तो इसके नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं, such of candidate to qualify in written shall be required to appear for personality and viva voce viva voce examination, ठीक है। तो इनको अगर, और अगर एसआई में यही लिखा है कि जो रिटन टेस्ट पास करेगा उसको फिजिकल के लिए अपीयर होना पड़ेगा, फिर फिजिकल के बाद किसके लिए अपीयर होना पड़ेगा, इंटरव्यू के लिए अपीयर होना पड़ेगा। तो इसमें फिजिकल का कोई बीच में जिक्र नहीं है। तो जहां तक मुझे लगता है ये पहले क्या वाइवा करवाएंगे, मतलब पर्सनैलिटी टेस्ट लेंगे सेवेंटी फाइव मार्क्स का, उसके बाद फिजिकल के लिए जो लिस्ट है वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को भेज देंगे, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फिजिकल करवा के जैसे रखना होगा वैसे रख लेगा, ठीक है। जैसा आप लोग को आरपीएस का होता है या आरएस का एग्जाम देते हैं, उसके बाद काफ़ी डिपार्टमेंट है, जैसे आबकारी वगैरह डिपार्टमेंट है, तो उसमें फिजिकल उसी टाइम हो जाता है, ठीक है। और इसका फिजिकल इतना हार्ड नहीं है कि ना कंप्लीट किया जा सके, जैसे एसआई का हार्ड होता है, कांस्टेबल का हार्ड होता है, इसमें आई थिंक पच्चीस किलोमीटर फोर आवर्स में चलना है, चार घंटे में चलना है। तो और इसमें एक बात और है कि जैसे जिसका भी इतने बड़े पद के लिए चौपन सौ ग्रेड पे के लिए जो भी बंदा जाएगा, जैसे मेरा ही होता है, आपका ही होता है, किसी का भी होता है, तो कोई भी लूप होल नहीं छोड़ेगा कि मैं फिजिकल में फेल हो जाऊँ, ठीक है। तो सारे बंदे फिजिकल की तैयारी करके ही जाएंगे। तो आप ये जहाँ तक मुझे लग रहा है ये नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद ऐसा एक और इसका कि इसमें आप सीधे इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, और इंटरव्यू के लिए आरएस में डेढ़ गुना वन पॉइंट फाइव टाइम्स बुलाएं और एईएन में टू टू टाइम्स बुलाए हैं, तो इसके आसपास ही रहेगा, इसके इर्द गिर्द रहेगा। अगर आप लोगों को ऐसा लगता है कि ठीक है फिजिकल के लिए, तो मैं कहता हूँ तीन थ्री टाइम्स बुला लेंगे, ठीक है। टोटल दो सौ चार पद हैं, इसका थ्री टाइम्स हम लेके चलेंगे तो छह सौ बारह लोगों को, अगर बराबर नंबर पे आके रुकते हैं तो सात सौ, मैं कहता हूँ खींच तान के चलो आठ सौ लोगों को बुला लिया, ठीक है, आठ सौ लोगों को बुला लिया। अब मेरे पास एक सवाल आया था कि चार सौ प्लस कितने लोगों के हैं, तो चार सौ प्लस मेरे पास जो अभी डाटा है उसमें अराउंड फाइव हंड्रेड, ठीक है, कोई हैं जिन्होंने बार बार कमेंट किया है तो उनको बता दूं अराउंड फाइव हंड्रेड चार सौ प्लस हैं। इवन दो कैंडिडेट के तो पाँच सौ दस और पाँच सौ कुछ भी बन रहे, तो मैंने उस पर बिलीव नहीं किया, मैंने लिखा भी होगा आगे देख लेना आप उस चीज़ को। तो चार सौ प्लस का मतलब चार सौ चौंसठ पे भी बहुत हैं, चार सौ चौहत्तर, चार सौ पचास, चार सौ बीस, चार सौ छब्बीस, चार सौ एक, चार सौ दस, बहुत नंबर है इतने, ठीक है। तो जिसको लगता है नहीं आते वो भूल जाओ, आ रहे हैं नंबर, ठीक है, क्योंकि मैंने पर्सनली मंगा के पेपर चेक किया, केमिस्ट्री में वन चेक किया है, फिजिक्स में चेक किया है, जो सब्जेक्ट हो गए उसमें चेक किया है मैंने, ठीक है। तो आपके नहीं आ रहे तो आपको बहुत ज़्यादा पढ़ने की जरूरत है, और आपको लगता है कि पेपर है फाइनल cut off ऐसे जाने वाली है तो ये भी भूल जाओ।
सीटों के हिसाब से बुलाया जाएगा, आप लोगों के नंबर के हिसाब से नहीं बुलाएंगे कितने नंबर हैं। एक चीज़ और क्लियर करते हैं यहाँ पे कि कैंडिडेट सबसे पहले आपको पता है कंपलसरी सब्जेक्ट में 35% लाना जरूरी है, नहीं आते तो फेल है बंदा। उसके बाद चार सब्जेक्ट के मिला के मीन्स जो 600 है उसमें से चा-, 40% मीन्स 240 नंबर लाना जरूरी है, अदरवाइज फेल हो जाएंगे। उसके बाद सब कुछ मिला के 45%, देख रहे हो जैसे इंटरव्यू में तो 33 लानी है, 75 नंबर का है, अ, इंटरव्यू में तो इतने लाने ही हैं। तो इसमें हम देखेंगे तो 475 आई थिंक ना, सॉरी 675 नंबर का पेपर हो जाएगा इंटरव्यू होते हुए। 675 का 45% लाना जरूरी है। तो 675 का 45% की अगर हम बात करें तो ये आता है 303, मतलब 304 नंबर के आसपास। तो मिनिमम 304 मार्क्स तो लाने ही पड़ेंगे। अगर ये क्राइटेरिया कोई कैटेगरी का बंदा भी पूरा नहीं करा तो कैटेगरी में छूट नहीं। इसमें क्या कैटेगरी छूट है, क्या क्या लिखा है, names of such candidate up to number of vacancy जो, ठीक है, इसमें ये लिखा है who have qualified for interview even they fail to obtain the minimum marks in personality in viva voce or in aggregate prescribed under the force. Woman candidate belonging to backward, मतलब जो वुमन कैंडिडेट है वो 304 से कम पे आ रही है तो उनका भी हो जाएगा, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं उनके लिए, ठीक है, टेंशन वाली बात नहीं है। कब होगा? अगर उनकी रिजर्व्ड सीट, फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ एससी के लिए, एग्जांपल के लिए पाँच सौ सीट, पाँच सीट रिजर्व है, अगर पांच महिलाओं के, इसमें से क्या हो रहा है, जैसे तीन महिलाओं के 304 से प्लस आ रहे हैं, बाकी की दो महिलाओं के 270, 270 आ रहे हैं, तो उनको भी कंसीडर कर लिया जाएगा, ठीक है। बैकवर्ड क्लास, एमबीसी, एससी और एसटी, इनके लिए है ये सुविधा, ठीक है। Who have qualified interview even if they fail to obtain the minimum marks और इन एग्रीगेट प्रिस्क्राइब्ड अंडर अफोरसेड प्रोविजो। तो ये है पूरा लेखा जोखा अभी तक का, मैंने 400 प्लस मार्क्स बता दिए। अब देखते हैं हम लोग, हमारे पास जो डेटा आया है उसमें महिलाओं के 15.5% डेटा है और 84.5% पुरुष रहे हैं। उसके बाद कैटेगरी वाइज देखा जाए तो यूआर और ओबीसी लगभग बराबर है, एससी वाले, देन उसके बाद एमबीसी का ये रहा, ईडब्ल्यूएस ये रहा, अदर्स में छोड़ थोड़े से थे इसमें, मतलब आई थिंक जो एक्स सर्विसमैन वाले भैया हैं या फिर बाकी जो लोग हैं उन्होंने किया है। देन एनवायरनमेंट ऑप्शनल सबसे ज़्यादा रहा है, लास्ट टाइम 63% था, इस टाइम 61 है, 2% का डिफरेंस आया, ज़्यादा नहीं है। देन मैथमेटिक्स 8.88%। अब मैं आप लोगों को डेटा दिखाना चाहूँगा एक जो, अ, सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रहा था, हो सकता है रिलायबल है या नहीं है वो आप लोग देख लेना, लेकिन फिर भी मेरे को काफ़ी कुछ ठीक ठाक लगा इसमें। आप देख सकते हैं इसमें कि ये सामान्य ज्ञान के टोटल उपस्थित हुए बन-, लोग हैं, कितने उपस्थित होते हैं, ये अंग्रेजी के, ये पर्यावरण के, ये जूलॉजी के उपस्थित वाले हैं, और ये टोटल है, टोटल कितना फॉर्म भरा था इन लोगों ने, ठीक है। तो आई थिंक 1,25,000 फॉर्म टोटल डले थे, तो ये डाटा सीधे सीधे मेरे को थोड़ा 5,000 का इसमें गड़बड़ दिखाई दे रही है। तो ठीक है, फिर भी एक मोटा मोटा आइडिया लग रहा है हमको कितने कितने परसेंट की कौन सी कैटेगरी, कौन से सब्जेक्ट के कितने परसेंट बच्चों ने एग्जाम दिया, ये हमको ये देख के आइडिया लग रहा है। ठीक है, ये आइडिया हम देख के लगा सकते हैं। तो ये पूरा आप एक बार देख लेना, ये पूरे की पूरी अटेंडेंस है। ये जो पहली लाइन है, पहली लाइन जो चल रही है अटेंडेंस वाली है। तो केमिकल इंजीनियरिंग दो एक सौ बाईस सबसे कम है, तो आई थिंक ऊपर से नीचे सबसे ज़्यादा सबसे कम इसको चलाया हुआ है, तो इसको देख लेना, देखने का मन हो तो। तो ये पूरी अटेंडेंस शीट है जो सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रही थी। मैं वापस कह रहा हूँ, वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, आप चाहो तो सीधे स्किप करके आगे जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ठीक है, देन हम आते हैं इसमें फिर से हमारे डेटा पे। तो हमारे डेटा पे आते हैं तो सबसे पहले जनरल स्टेट देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैसे ये मार्क्स हैं मेल एस सी 89, 95, 184, 178, तो मैंने इसको स्किप कर दिया, इसको कंसीडर नहीं किया है। सेम आप देख सकते हैं फीमेल एस सी 76, ये तो मेरे पास आई थिंक कल ही शायद एंटर हुआ है, last data last second last line में था, 76, 89, 163, एनवायरनमेंट 175। अगर इनको लगता है या आपको पता होगा किसके नंबर है, मैं नाम नहीं लूँगा, अगर आपको लगता है कि आपके सही मार्क्स हैं तो आप इसके और इसकी मेरे को मेल कर देना, मेल आईडी आप लोगों को मिल जाएगी आराम से, मेल कर देना ये, ठीक है। ये दोनों जो आप लोगों का पेपर है उसकी फ़ोटो खींच के मैं कंसीडर कर लूँगा, अदरवाइज ये फिजिबल नहीं दिख रहे मेरे को मार्क्स। अब हम आते हैं जनरल स्टडीज़ के हाईएस्ट मार्क्स हैं जो ये मिनिमम लोएस्ट की बात नहीं करेंगे हम। तो यूआर कैटेगरी है, फीमेल है और मेल है। ये ओबीसी कैटेगरी है, फीमेल और मेल। देन 67 67 बराबर है, ठीक है। और उसके बाद ओबीसी में 61 और मेल 70, एमबीसी में 57, 56, 65, 71, 68, 63, एसटी में 55 और 65। तो आप देखोगे लगभग बराबर रेंज है नंबर की, बहुत ज़्यादा डिफरेंस किसमें आया है, एससी में और E W S sorry M B C में। यहाँ पे भी एम बी एस में है और एम बी सी में है और एस सी में। तो ये हाईएस्ट मार्क्स का लेखा जो काफ़ी बच्चे इसके आसपास हैं, जैसे 65 पे 64, 63, 63, 63, 63, ठीक है, काफ़ी बच्चे इसके आसपास हैं। और इसके जो एवरेज मार्क्स थे, ठीक है, मैंने इसमें एवरेज डाल के वीडियो को लंबा नहीं किया, जितने भी सब्जेक्ट के एवरेज मार्क्स थे वो पिछले वीडियो में थे, तो अभी भी उसके लगभग बराबर ही है, कोई ज़्यादा चेंज नहीं हुआ, मुश्किल से एक नंबर या एक पॉइंट दो पॉइंट पाँच ऐसा है, तो मैंने वो इसलिए डाला नहीं। देन इंग्लिश में हम देखेंगे U R ninety five, female, male ninety six. तो ये नंबर जो 96 और 95 वाले हैं, तो उनके लिए मैं बताऊं दो क्वेश्चन डिलीट होने के चांस हैं इंग्लिश में, तो ये 92 के आसपास आ जाएंगे, ठीक है। दो क्वेश्चन अगर डिलीट हो जाते हैं और आप लोग का वो सही है, आप लोग उसको काउंट कर रहे हो, तो हो सकता है ये कम हो जाए, और अगर वो आपके काउंट में नहीं है, सही नहीं है, तो हो सकता है इतने नंबर हैं, ठीक है। और इंग्लिश का ऐसा पेपर नहीं था कि नंबर नहीं आए, नंबर आते हैं, इंग्लिश में नंबर आ जाएंगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, तो ये माने जा सकता है नंबर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सारे नंबर थे कैटेगरी के, और ये मेल फीमेल आप देख सकते हैं कैटेगरी में आपकी क्या कंडीशन है। देन फिर ऑप्शनल फर्स्ट, ऑप्शनल फर्स्ट आप लोग को जो मैक्सिमम मार्क्स दिखेंगे इसमें कौन से हैं, एनवायरनमेंट के, ठीक है। एमबीसी में मेल के मेरे को 80 मार्क्स ही, 80 नहीं है मार्क्स ही, sorry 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 sorry, यहाँ पे थे वन, दो सेकेंड, या वन फिफ्टी फोर मार्क्स थे ये, ठीक है। सॉरी ये गलत उल्टा हो गया, ये एट्टी थे एमबीसी में ऑप्शनल फर्स्ट, और ये सिक्सटी थ्री थे, ठीक है। ये एट्टी थे और ये वन सिक्सटी थ्री थे, क्योंकि ये जो सेकंड ऑप्शनल है उसमें शायद एनवायरनमेंट था इनका, ठीक है, ये मैथमेटिक्स ऑप्शनल है आई थिंक। तो ये आप लोगों को दिख जाएगा ऑप्शनल फर्स्ट के मार्क्स लगभग एनवायरनमेंट के हैं, इसमें सिर्फ एक फिजिक्स या मैथमेटिक्स ऐसे है, तो ये भी अच्छे मार्क्स हैं काफ़ी। एक बात और, जैसे कि अब जैसे एस सी, ये तो वापस इंग्लिश के आगे, जैसे ये आपको S C S T E W S दिखाई दे रहे हैं, तो इसमें क्या मैक्सिमम मार्क्स के बाद जैसे ये है तो इसमें गैप बहुत ज़्यादा है, 155 के बाद सीधे फिर 140 पे 130 पे ऐसे मार्क्स है, तो इसके बीच की रेंज में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट नहीं है, लेकिन ऊपर की जो तीन चार कैटेगरी उसके बीच की बीच की रेंज में काफ़ी बच्चे आ रहे हैं, ठीक है। देन हम, हम आते हैं अपने, ये रहा हमारा ऑप्शनल टू, तो इसमें आपको लोग, आप लोगों को जो मैक्सिमम दिख रहे हैं ना 160 प्लस जा रहे हैं, जो 160 के आसपास, वो क्या है एनवायरनमेंट ऑप्शनल के हैं। इवन केमिस्ट्री ऑप्शनल वालों के 155 तक नंबर देखे मैंने, सही देखे, 160 तो मैंने चेक किए थे खुद ने। तो ये फीमेल के हैं और ये मेल के हैं। अब हम अगर बात करें तो एवरेज मार्क्स, एवरेज मार्क्स आ रहे हैं 390, ठीक है। तो 303 तो आपको लाने जरूरी हैं, इससे कम में तो कोई मतलब भी नहीं बनता। 390 नंबर मिनिमम 238.5, मैक्सिमम 510, आई डोंट बिलीव मैंने लिख दिया है। उसके बाद 474, इतने फिजिबल है क्योंकि 465 मेरे एक नोन के आ रहे हैं, उसका एनवायरनमेंट और केमिस्ट्री ऑप्शनल है, तो 465 उसके आ रहे हैं, तो इसलिए मैं 474 भी कोई बड़ी चीज़ नहीं है। 400 प्लस 560 स्टूडेंट है। अगर आपको लगता है इन्होंने गलत फीड किया, मैं कह रहा हूँ 200 ने गलत फीड किया, 300 ने गलत किया, फिर भी 260 बच्चे प्लस में चल रहे हैं इसमें, ठीक है। चलो मैं कहता हूँ कि अगर आप कट ऑफ कई दो सौ साठ बच्चे हैं, सीटें कितनी है 204, ठीक है, 260 बच्चे बुला इसमें सारी कैटेगरी के एस सी एस टी वालों के नंबर कोई कम नहीं है, बहुत नंबर आ रहे हैं। बस फीमेल में थोड़ा सा लोचा हो रहा है, ठीक है, क्योंकि एस सी फीमेल में एक महिला के सबसे ज़्यादा नंबर हैं अराउंड 470 के आसपास, उसके बाद फिर सीधे 300 कुछ नंबर है, ठीक है, जो मेरे पास डेटा है उस हिसाब से मैं बता रहा हूँ। तो अब हम आते हैं सीधे, ये देखो ये चार सौ, चार सौ पंद्रह, चार सौ इकसठ, चार सौ उनतीस, चार सौ नवासी, चार सौ उनसठ, देन चार सौ पंद्रह, ये पाँच सौ दस जो मैंने दिखाया था, आई डोंट बिलीव, चार सौ बयालीस, देन तीन सौ छप्पन, तो साढ़े तीन सौ प्लस तो बहुत बच्चे हैं, तीन सौ चार सौ के आसपास काफ़ी दिखाई देंगे। तो एक छोटा सा मैंने स्नैपशॉट लेकर देखा है चार सौ वालों का, ताकि आप लोगों को, और मैंने मन से नहीं डाला डाटा, ठीक है, ये मत सोचना मन से डाला है, ये सारा का सारा मेरे पास इनपुट आया था उसके बाद मैंने लिया है। और एक बात, जिसको लगता है कि गलत इनपुट है, कोई बात नहीं, लगने दो, ठीक है, कट ऑफ तो इतनी जानी है। चलो हम बात करते हैं कट ऑफ की। ये कैटेगरी चलेगी, ये मेल चलेगा, ये फीमेल चलेगा, देन अगर मैं यू आर में बात करूँ मेल की 410 प्लस माइनस 20 कर लेना, इससे कम नहीं जानी कट ऑफ, मैं वापस से कह रहा हूँ, इससे कम कट ऑफ नहीं जाएगी तो नहीं जाएगी। फीमेल में हम आ जाएंगे यहाँ पे 380 पे, ठीक है, इसमें प्लस माइनस करने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। देन हम आते हैं ओबीसी पे, एकदम बराबर से कट ऑफ है, फिर भी मैं 400 पे लेके आ रहा हूँ। फीमेल में भी 380 लगभग बराबर ही रहेगी दोनों की। हम बात करें एमबीसी की, एमबीसी में भी ज़्यादा फ़र्क नहीं रहेगा, इतना है लगभग, ठीक है, इतना रहेगा। और महिलाओं में भी 350 के आसपास लेके चलिए। देन हम बात करते हैं ई डब्ल्यू एस की, ई डब्ल्यू एस 390 के आसपास गोते खाएंगे। और महिलाएं ई डब्ल्यू एस के मेरे पास ज़्यादा डेटा नहीं आया है, तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो ये भी 350 से 60 के बीच में रहेंगी। एस सी में पुरुष बहुत अच्छा कर रहे हैं तो इनका भी 370 से 80 मान के चलेंगे हम लोग। और एस टी में पुरुष बहुत अच्छा कर रहे हैं, इनको 350 से 60 लेके चलेंगे हम। देन यहाँ पे जो महिलाएं हैं, महिलाओं को मैं 330 तक लाना चाहूँगा, ठीक है। अगर इंटरव्यू के लिए कॉल की बात हो रही है, मैं फाइनल सिलेक्शन की बात नहीं कर रहा, इंटरव्यू के लिए कॉल होगा 330 तक हो जाएगा, 330 से 340 प्लस और माइनस तो मैं करूँगा ही नहीं यहाँ पे, इससे ऊपर ही रहेंगे। एसटी में भी लगभग महिलाएं 300 रेंज यही रहेगी, 350 तक रख सकते हो आप लोग, 350 से 340 के बीच में ये रेंज रहने वाली है महिलाओं की और पुरुषों की। बात करूँ मेरे पास जो एक्स सर्विस मैन एक डेटा आया है आपका हो जाएगा, चिंता मत करना, आप इंटरव्यू की तैयारी करो, क्योंकि एक्स सर्विस मैन मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा होंगे, और जिसके होंगे भी उनके नंबर आपके एवरेज ही आ रहे होंगे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक्स सर्विस मैन की सीटें भी ठीक ठाक है तो बुला लिया जाएगा। एमबीसी की 448 सीटें आई थिंक, ठीक है। एमबीसी की कितनी सीट थी? एमबीसी सामान्य महिला का तो कोई कोटा ही नहीं है, तो महिलाएं तो भूल ही जाओ, ये लोग आएंगी इसमें, इस वाली कोटे में, ठीक है, ओबीसी के साथ। सामान्य महिला तो कोटा ही नहीं है, तो वहाँ से एक बार कोटा हटा ही देते हैं हम लोग। एमबीसी की सीट ही नहीं है, तो इस चीज़ को आप लोग इनके साथ कंसीडर करो, ठीक है, इस चीज़ को इनके साथ कंसीडर करो महिलाओं। तो यहाँ पे एमबीसी का कोई कोटा नहीं था। देन वीडो का कोटा है, तो अगर कोई वीडो होगा तो मेरे को, मेरे पास शायद वीडो का मैंने शायद सब कैटेगरी डाली इसलिए नहीं आया, या अगर किसी ने दिया है तो मुझे लगता है कि सारे जितने भी वीडियो ने दिया होगा सबको इंटरव्यू के लिए बुला दिया जाएगा, बहुत ज़्यादा ने नहीं दिया होगा, मैं यही उम्मीद करूँ। जैसे आर एस में हुआ था अभी 2018 में भी, 16 में भी सफिशिएंट महिलाएं थी इनके पास, तो उनकी कोई कट ऑफ नहीं निकाली जाती, उनको कहता है जितनी है सारी आ जाओ करने के लिए, ठीक है, तो उनकी कट ऑफ नहीं निकाली जाती है अगर आ, सीट के लगभग लगभग बराबर होती है तो, या 3-4 ज़्यादा होते हैं सबको बुला लिया जाता है। तो ये रहेगी फाइनल कट ऑफ मेरी तरफ से, ठीक है। जिसको लगता है नहीं रहने वाली वो फिर सपने में जी रहे हो, एकदम पूरी तरह से सपने में जी रहे हो। क्यों? क्योंकि चलो अब आप कहते हो, जैसे मेरे पास कमेंट है एसएससी RPSC में अंतर है, मैं कहता हूँ अंतर है, लेकिन पढ़ने वाले तो वही बच्चा है ना, पढ़ तो वही रहे हैं, पेपर वही दे के आ रहे हैं। सीट 204 ही है, बस ये ध्यान रखना। एन की एन की सीट थी 800 कुछ थी, सिर्फ सिविल की बात कर रहा हूँ मैं, सिविल की 800 समथिंग थी, उनकी कट ऑफ 338 गई है जनरल की, ठीक है। उसमें क्या टू टाइम्स बुलाया, अराउंड 1600 बुलाए तब जाके गई है। यहाँ पे तो 204 सीट ही है, टू टाइम्स बुला लेंगे तो कितना हो जाएगा 400 में तो अगर फोर टाइम बुला लो 800 हो जाएंगे, 800 बुला के क्या हो जाएगा। और बच्चों ने पेपर फोड़ा है और खुदा ना खास्ता स्केलिंग नहीं हुई, क्योंकि मैं देख रहा हूँ 2014 के बाद से किसी एग्जाम, 2013-14 के बाद से RPSC ने किसी एग्जाम में स्केलिंग की नहीं। इवन आईटीआई का वाइस प्रिंसिपल वाला एग्जाम था उसमें स्केलिंग नहीं हुई थी, ठीक है। एक दो और एग्जाम ऐसे हुए हैं जिसमें सब्जेक्ट अलग थे लेकिन रिजल्ट कॉमन आना था, उसमें स्केलिंग नहीं हुई। तो RPSC स्केलिंग का कहीं पे नाम भी नहीं ले रही है। तो अगर स्केलिंग हुई नहीं तो एनवायरनमेंट वाले तो वैसे भी ले जाएंगे सीट खींच के, एनवायरनमेंट केमिस्ट्री जो मैंने पहले वीडियो में भी कहा था, सब इस पर डिपेंड करता है। और अगर मैं कहता हूँ कि चलो स्केलिंग हो भी गई, किसी के 350 नंबर हैं, किसी के 420 नंबर हैं, इनको खींच के कहाँ लिया 380 पे लिया, इनको खींच के कहाँ पहुँचा दिया 380 पे पहुँचा दिया कट ऑफ, तो वहीं एवरेज रहेगी 390 पे आ जाएंगे। ये तो एवरेज नंबर है, उसके बाद हाईएस्ट मार्क्स वाले भी तो हैं। एवरेज वालों को तो कोई बुलाया नहीं जाता, एवरेज ऊपर वालों को बुलाया जाता है, पता होना चाहिए आप लोगों को ये, ठीक है। उसके बाद जो आपको लगता है मैंने अपनी तरफ से बता दिया है, फाइनल है। इसके बाद ये लास्ट वीडियो है कट ऑफ का, इसके बाद कोई एनालिसिस नहीं, कोई कुछ नहीं, सिर्फ rpsc acf के लिए जब आंसर की आएगी तब, और जब रिजल्ट आएगा तब वीडियो आएगा। उसके अलावा अब अदर टॉपिक पे बात करेंगे हम लोग जब भी करेंगे। तो आप लोग एक बार फिर से मैं कहता हूँ, फालतू कमेंट करना हो तो मत करना, वैसे मैंने फिल्टर लगा रखा है, किसी को दिखाई नहीं देगा, ठीक है। कमेंट करके फालतू अपने हाथ मत दुखाना। उसके अलावा अगर कोई सुझाव देना, सुझाव दे सकते हो, भाई जैसे वर्ड का यूज मत करना, वो भी फिल्टर में जाएगा, वापस बता देता हूँ मैं, ठीक है। सुझाव देना दे सकते हो, मोस्ट वेलकम है। फालतू की बात करनी है उसी टाइम डिलीट हो जाएगा अपने आप, मेरे को कुछ करने की जरूरत भी नहीं होती, फिल्टर लगे होते हैं इसमें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा और इस वीडियो को शेयर करना जहाँ तक हो सके, देन चैनल को सब्सक्राइब करना, कर चुके हो तो करवाना, ओके। आई होप आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। तो जाने से पहले एक बार फिर से थैंक्स उन लोगों को जिन्होंने पूरी तरह सपोर्ट किया, मैंने पेपर मांगे तो पेपर सेंड किए, थैंक्स सभी को। और जिसने भी सजेशन में लिखा था पहले तो आपको घबराना नहीं, उनको भी स्पेशल थैंक्स। सो ऐसे बहुत अच्छे सजेशंस के लिए, बहुत अच्छे कमेंट के लिए तहे दिल से शुक्रिया। और तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मेरे साथ ऐसे बने रहिए और अपना प्यार दिखाते रहिए। Thanks for watching this video.